हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबकी? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अगर ठीक नहीं हैं तो मेरी वीडियो देख के ठीक होने वाले हैं।
रुको जरा, सबर करो।
बजे माशाल्लाह से उसने नमाज़ भी पढ़ी तो उसको लग गई थी भूख। तो ज़ाहिर सी बात है, बच्चा है, जल्दी उठा तो उसे भूख भी लग गई। तो उसने मुझे कहा फ़ौरन से मुझे नाश्ता बना दें। तो मैं अब जल्दी ही आ गई, दौड़ी भागी, और मैंने चाय भी चूल्हे पर साथ रख दी, क्योंकि सबसे पहले मैं अपनी सुबह का आगाज़ फ़ौरन से नमाज़ के बाद मैं चाय से करती हूँ। लेकिन मैंने अभी चाय भी नहीं पी, जिसकी वजह से मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे थे।
बात तो सही है। <laughs>
मैंने इसमें क्या क्या डाला है, हल्दी, नमक, लाल मिर्च, कसूरी मेथी खूब सारी, और इस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें फिर मैंने last but not the least जो मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, जो कि इसको बहुत न्यूट्रिशनिस्ट भी बनाता है, वो है कलौंजी के थोड़े से मतलब दाने डाल देती हूँ, तो इससे बहुत ये पावरफुल भी हो जाता है और ये बहुत अच्छी होती है कलौंजी सेहत के लिए। तो इसको साइड से मैंने इसको ज़िबा कर देना है, आई मीन <laughs> कट लगा देना है, और फिर इसको साइड से पकड़ के बड़ी एहतियात से इसको, मेरा थोड़ा सा चिपक भी गया था क्योंकि बस मैं थोड़ा सा खुश्का लगाना रह गया था, तो मैं इसको बड़ी एहतियात से कर रही थी, इसको छुरियों से साइडों से निकाल रही थी। फिर इसको बड़े हल्के हाथों से घुमन घेरियाँ दे लेनी है इसको आराम से, मतलब इसको फोल्ड करते रहना है ना, फिर वो लेयर्स इसमें क्रिएट होती जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता, और बड़े हल्के हाथों से करना है। मैं वो खुश्का नहीं लगाया तो इससे मुझे बड़ी मुश्किल हुई, और वीडियो बनाने के चक्कर में और जल्दी जल्दी के चक्कर में वो बेचारा भूख भूख बड़ा बड़ा ना जैसे बिल बुलाते हैं ना भूख से, वो वैसे कर रहा था, तो मुझे जल्दी जल्दी हाथ हाथ चलाना पड़ रहा था। तो फिर इसको फोल्ड किया अच्छे से, और फिर इसको थोड़ा सा इसको क्या कहते हैं खुश्की में रोल ओवर करके इसको थप्पड़ मार लेने हैं अच्छे से, और इसको दोबारा से बेल लेना है। तो फिर ये तैयार हो जाएगा और बड़ा ही टेस्टी बनता है और मेरे बेटे को बहुत पसंद है। इसको दही से खाएं, लस्सी से, चाय से, व्हाटएवर, इसको रूखा भी खा सकते हैं, इतना अच्छा लगता है ये। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा।
क्या बोला तूने?
फिर इसको अच्छे से बेल लेना है और इसको ज़रा पेड़े को थोड़ा सा पहले कर लें तो ज़्यादा अच्छा बेला जाता है, वरना इसको ज़रा ज़्यादा इसको <laughs> ताकत लगानी पड़ी होती है फ़ौरन से, और बहुत अच्छा बनता है ये। हाँ, और अगर रियल लाइफ में भी ऐसे ही जल्दी जल्दी काम हो तो कितना ही अच्छा है। <laughs> तो फिर ये इसकी फ़ाइनल लुक है, और फिर इसको मंजिल मकसूद पे पहुंचा के ऐसा लगता है मेरी चाय पक पक के पागल हो गई थी, मैं भूल भी गई थी उसका चूल्हा बंद करना। और थोड़ा सा साइड से मेरा जो ये paratha था वो ज़ख्मी भी हो गया था, क्योंकि जल्दी जल्दी के चक्कर में सुबह सुबह बड़ी ऐसे वो हबड़ा दबड़ी मची होती है ना, क्योंकि चार बच्चों की माँ ना is not a easy task. Okay, अल्लाह हाफिज़, बाय।